Hello friends, स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम लोग ब्लाउज की फिटिंग के बारे में जानेंगे। देखो, ये आस्तीन की गोलाई है, साढ़े छः इंच लगभग रखना है, तो ये तेरह इंच इसकी गोलाई हो गई। आज हम लोग फिटिंग के ना एकदम सिंपल प्रोसेस को समझेंगे और ब्लाउज की फिटिंग ये वीडियो देखने के बाद आपको बहुत आसान लगने लगेगी। देखो, चेस्ट साइज का मेजरमेंट ये हमने लगा दिया इस तरह से, जो भी मेजरमेंट आता है चेस्ट का उसका चौथा हिस्सा, ठीक है। यहाँ पर हमने कट लगा दिया। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, ये बैक पल्ला है, बैक पल्ला अलग है, फ्रंट पल्ला दोनों अलग है और आस्तीन अभी अलग है। तो हमें अभी क्या करना है, जैसे ये इसका पीछे का पल्ला है, यहाँ पर आप नाप के देख लेना, जहाँ पर गले की गोलाई एंड होती है वहाँ से, तो चौथा हिस्सा वहाँ पर भी मिलना चाहिए। जैसे सवा दस हमने रखा तो सवा दस यहाँ पे भी, ठीक। अब क्या करेंगे, शोल्डर को ज्वाइंट करेंगे। तो शोल्डर आपको मजबूत डबल सिलाई से ज्वाइंट करना है। और किसी किसी पर्टिकुलर कस्टमर के में क्या होता है, शोल्डर गिरने की समस्या आती है तो थोड़ा सा गले की तरफ सिलाई झुका करके लगाएं। किसी किसी पर्टिकुलर कस्टमर के में ये प्रॉब्लम होती है उनके लिए। और अगर आपसे सभी में हो रहा है तो फिर वो कटिंग मिस्टेक या फिर आपके टेक्निक में मिस्टेक हो सकता है। तो हम क्या करेंगे, ये दोनों शोल्डर जैसे ही हमने ज्वाइंट किया उसके बाद इस तरह से बराबर रख के देखना है, आस्तीन को रख के देखना है और ये जो ब्लाउज का कट है और आस्तीन का कट है इसको मिला करके देखना है। प्रॉपर अगर बराबर मिल रहा है देन कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो फिर छांटने की आवश्यकता पड़ती है। और कैसे छांटना है ये हमने पहले भी बताया हुआ। शोल्डर को पहले सीधा कर लें अच्छे से, आर्म होल का शेप वगैरह देख लें, अगर कहीं पर भी दिक्कत लग रहा है तो उसको सुधार लें। थोड़ा बहुत छांटने में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो उसके बाद आप आस्तीन को इस तरह से रखेंगे, सेंटर से फिट करना चालू करेंगे। देखो, जब हम आस्तीन को फिट कर रहे होते हैं तो हल्का सा, एकदम हल्के हाथ से आस्तीन को खींचते हुए फिट किया जाता है और कट टू कट मिलना चाहिए। जब आप उसको फिट कर रहे हैं तो ये चीज़ का ध्यान रखें कि ब्लाउज के कट और आस्तीन के जो कट हमने लगा रखे हैं वो मिलने चाहिए। सेंटर से जब दूसरी तरफ स्टिच करेंगे तो ये इस प्रकार से आपको फिट करते हुए आना है। यहाँ पर आस्तीन को फिट करते वक्त बहुत से लोग जो मिस्टेक करते हैं उसके बारे में मैं एक चीज़ आप लोग को बताना चाहूँगा। वो क्या है कि शोल्डर का जो ज्वाइंट है ब्लाउज में, वहाँ से दो इंच पहले और दो इंच बाद तक की जो सिलाई होती है वो स्ट्रेट रहती है, वहाँ पर आपको राउंड नहीं करना है। वहाँ पर बहुत से लोग राउंड कर देते हैं और उसी सिलाई को राउंड करने की वजह से ब्लाउज में शोल्डर गिरने की समस्याएं बहुत हद तक देखी गई हैं, क्योंकि वहाँ पर का सिलाई राउंड होता है फिर शोल्डर पे फुलान आता है, है ना। तो ये चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान देंगे और इस मिस्टेक से बचना है। ये इस प्रकार से आपको प्रॉपर आपका जो शोल्डर का शेप है उसको सही कर लेना, उसके बाद ही आस्तीन की फिटिंग करनी है। सेंटर से अगेन एक बार देखना, फिटिंग करना चालू करेंगे।
ये इस तरह से, और कट टू कट मिला करके आपको फिट करना है, ठीक है। सेंटर से जब दूसरी तरफ आएंगे तो वो चीज़ का फिर से ध्यान रखना कि यहाँ पर आपको सिलाई एकदम से घुमानी नहीं होती है, थोड़ा सा स्ट्रेट रखना होता है, और कट टू कट मिला करके इधर भी आप स्टिच कर देंगे। कभी-कभी केस में क्या होता है, आस्तीन थोड़ा बहुत छोटा पड़ता है, तो उसमें आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी ब्लाउज में सिलाई का मार्जिन होता है सवा इंच का, डेढ़ इंच का, तो वो लास्ट जब आप फिटिंग की सिलाई चलाएंगे तब तक वो कवर हो जाएगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब क्या करना है, ब्लाउज को बिल्कुल सीधा रखना है, उल्टी साइड से नहीं, बिल्कुल सीधी साइड से, पीछे पल्ला भी सीधा, सामने भी सीधा, और इस तरह से एकदम कॉर्नर से सिलाई लगा करके इसको चिपका देना है। और उसके बाद भी जो एक्स्ट्रा कपड़ा बच रहा है उस कपड़े को आपको इस तरह से कटिंग करके निकाल देना है, ठीक है। सेम प्रोसेस दूसरे साइड भी करेंगे। उसके बाद ये क्रीज लगा करके ये इस प्रकार से आपको पलटाना है। जब पलटाएंगे उसके बाद क्या करेंगे, वो जॉइंट दब जाए उसके लिए आप यहाँ पर एक सिलाई और इस तरह से कॉर्नर पे चला देंगे। ध्यान रखना ये अभी आपका फिटिंग कंप्लीट नहीं हुआ है। हमने क्या किया, अभी केवल फुचड़ा बंद सिलाई लगाए हैं, कहने का मतलब अंदर से भी फिनिशिंग अच्छे से आए, ठीक है। तो कॉर्नर से आपको पहले स्टिच करके सामने पीछे पल्ले को आस्तीन के समेत जोड़ लेना है इस तरह से, और उसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़े हैं उसको काट करके बाहर कर देना है। फिर पलटा करके कॉर्नर से ही एक बार फिर से सिलाई लगाएंगे और उसके बाद अंत में हम इंची टेप का यूज़ करके प्रॉपर फिटिंग डालेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। चाहे आप हमसे PAPER CUTTING लिए हैं, चाहे आप क्लास किए हैं, आप किसी भी तरह से सीखे, लास्ट में आपको फिटिंग की सिलाई इस तरह से नाप करके, देखो आई की पट्टी छोड़नी है, कितना है मेजरमेंट, सवा दस, तो ये सवा दस का मार्क कर दिया। अब की आस्तीन की गोलाई कितनी है, साढ़े छः, तो ये साढ़े छः का मार्क कर दिए। अब आ जाते हैं कमर पे, है ना। तो ये वाली सिलाई देखो आपकी बिल्कुल स्ट्रेट आ गई। अगर आपका टेक्निक सही है तो ये सीधा ही आएगा। कभी-कभी कुछ स्पेसिफिक मेजरमेंट होते हैं जिसमें आस्तीन गोलाई बहुत कम होती है, तब ऐसा प्रॉब्लम आता है। इसमें हुक की जो पट्टी है उसको इंक्लूड करके सवा दस लेंगे, साढ़े छः यहाँ पर भी आपको आस्तीन की गोलाई लेनी है, ठीक है। और उसके बाद ये जो आपका लाइन है ये यहाँ पर भी स्ट्रेट आ जाएगा, ठीक। अब इसके बाद क्या करना है, कमर। तो कमर को भी कंप्लीट नाप लें, टोटल जितना आपको कमर चाहिए देख लेना कितना एक्स्ट्रा आ रहा है। हमको कितना चाहिए, साढ़े तैंतीस, ठीक। एक्स्ट्रा कितना आ रहा है, लगभग चार इंच, सवा चार इंच। तो आप क्या करेंगे, एक इंच और एक सूत दबा देंगे, ठीक है, ये इस तरह से। तो ये आपका सवा चार इंच दब जाएगा। ये पूरा आपका प्रॉपर फिटिंग का प्रोसेस हो गया। अब क्या करना है, केवल सिलाई लगानी है। एक सिलाई मजबूत यहाँ पर डाल दें, उसके साइड में एक सिलाई और डाल दें, कभी आपको खोलने की ज़रूरत पड़ गई एक सिलाई, है ना।
तो ये इस तरह से थोड़ा साइड में एक और सिलाई लगा दें। दोनों तरफ यही प्रोसेस करना है और यही फिटिंग का एकदम सिंपल सा तरीका है और सटीक तरीका है, ठीक है। कमर को दूसरे साइड भी आपको ऐसे ही नापना है और इस तरह से ये सिलाई आपको कंटिन्यू करनी होगी। तो ये जो था फिटिंग का एक कंप्लीट प्रोसेस था जो मैंने आप लोगों को समझाने का प्रयास किया। वॉइस ओवर वीडियो थी, स्पेशल फिटिंग वालों के लिए ये वीडियो बनाई गई है जिनको फिटिंग करने में प्रॉब्लम आती है, जिनको नहीं समझ में आता, बिगिनर्स हैं, फिटिंग ब्लाउज़ की कैसे करें। बहुत से लोग क्या करते हैं कि हमने कटिंग तो सही किया है करके लास्ट में इंची टेप से नाप करके फिटिंग की सिलाई नहीं लगाते और वहीं पर होता है बहुत बड़ा मिस्टेक। तो ये चीज़ आपको हमेशा करना है, इस बात का ध्यान रखना। बस ये चीज़ बताने के लिए आज की इस वीडियो को हमने बनाया। सिंगल डॉट ब्लाउज का ये पैटर्न था जिस पे आप लोगों ने फिटिंग को देखा। मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये जो वीडियो है ये पसंद आया होगा और फिटिंग रिलेटेड अगर आपके मन में कोई डाउट रहा होगा तो वो डाउट आपके सॉल्व हो गए होंगे। अगर वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।